कोई कहे गणेश तो कोई कहे एक दंत, कहीं विनायक तो कहीं गजानन। भक्तों के प्यारे बप्पा तो एक ही हैं, गणपति बप्पा मोरिया। आज हम आपको बप्पा के 10 प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में बताएंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को क्लिक कर लें। श्री सिद्धिविनायक मंदिर Mumbai. यह भारत के गणेश जी के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से पहले स्थान पर है। इसे एक निसंतान महिला की आस्था पर बनवाया गया था। यहाँ रोजाना लाखों की संख्या में भक्त आते हैं। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज यहाँ अक्सर देखने को मिल जाते हैं। श्रीमंत दगड़ू शेठ हलवाई मंदिर Pune. महाराष्ट्र के सिद्धिविनायक मंदिर के बाद यह दूसरा सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। Pune स्थित इस मंदिर के दर्शन करने देश भर से लोग आते हैं। मंदिर के ट्रस्ट को देश भर के सबसे अमीर ट्रस्टों में से एक माना जाता है। इसे श्रीमंत दगड़ू सेठ नाम के एक हलवाई ने बनवाया था। Kanipakam विनायक मंदिर Chittoor. यह मंदिर आंध्र प्रदेश के Chittoor जिले के तिरुपति मंदिर से 75 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह मंदिर अपने प्राचीन ऐतिहासिक शिल्पकला और खूबसूरत डिजाइन्स के लिए विख्यात है। यहाँ दर्शन के लिए आने वाले भक्त अपने पाप धोने के लिए मंदिर के पवित्र जल में डुबकी लगाते हैं। मनकुला विनायक मंदिर पुडुचेरी। भारत के सर्वाधिक प्राचीन मंदिरों में से एक इस मंदिर को 1666 साल पहले बनवाया गया था, जब पुडुचेरी फ्रांस के अधीन था। इस मंदिर के बारे में मान्यता है कि यहाँ भगवान गणेश की प्रतिमा को कई बार समुद्र में फेंक दिया गया था, लेकिन यह उसी स्थान पर फिर से रोजाना प्रकट हो जाती थी। यहाँ ब्रह्मोत्सव और ganesh chaturthi हर साल बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। मधुर महागणपति मंदिर Kerala. 10वीं शताब्दी में बना यह अति प्राचीन मंदिर मधुवाहिनी नदी के किनारे स्थित है। माना जाता है कि यहाँ स्थित भगवान गणेश की मूर्ति न ही मिट्टी की बनी है और न ही किसी पत्थर की, बल्कि यह अलग प्रकार के तत्व से बनी है। यहाँ गणेश जी के अलावा भगवान शिव की मूर्ति भी स्थापित है। मंदिर के बारे में कहा जाता है कि एक बार मुगल शासक टीपू सुल्तान यहाँ मंदिर को नष्ट करने के उद्देश्य से आया था, लेकिन यहाँ की किसी चीज़ ने उसका फैसला बदल दिया था। रणथंभौर गणेश मंदिर राजस्थान। भले ही वाइल्ड लाइफ के शौकीन लोग रणथंभौर नेशनल पार्क घूमने के लिए रोजाना आते हों, लेकिन यहाँ आने वाले भक्तों की संख्या भी कम नहीं है। भक्तजन यहाँ गणेश जी के त्रिनेत्र स्वरूप के दर्शन करने आते हैं। करीब 1000 साल पुराना यह मंदिर रणथंभौर किले में सबसे ऊंचाई पर स्थित है। Moti Dungri Ganesh Mandir Jaipur. Jaipur में सेठ जयराम पालीवाल ने 18वीं शताब्दी में यह मंदिर बनवाया था। छोटे से पहाड़ पर स्थित यह मंदिर Jaipur के मुख्य टूरिस्ट स्पॉट में से एक है। यहाँ पर Jaipur की महारानी गायत्री देवी का महल, मोती डोंगरी पैलेस भी स्थित है। गणेश टॉक मंदिर Gangtok. Gangtok के प्रसिद्ध टूरिस्ट स्पॉट में से एक यह मंदिर अपनी खूबसूरती और प्यारी लोकेशन के लिए प्रसिद्ध है। बौद्ध धर्म के अनुयायियों के इस स्थान पर गणेश जी का मंदिर यहाँ आने वाले टूरिस्टों के लिए आस्था का प्रमुख केंद्र है। Ganpatipule मंदिर Ratnagiri महाराष्ट्र। इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि यहाँ भगवान गणेश की मूर्ति उत्तर दिशा में न होकर पश्चिम की ओर मुख किए है। स्थानीय लोगों का मानना है कि यहाँ प्रतिमा की स्थापना किसी व्यक्ति ने नहीं की है, बल्कि यह स्वयं प्रकट हुई है। उच्ची पिल्लयार मंदिर तमिलनाडु। भगवान गणेश की प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है उच्ची पिल्लयार मंदिर, जो कि तमिलनाडु के Tiruchirapalli नामक स्थान पर रॉक फोर्ट पहाड़ की चोटी पर बसा हुआ है। पहाड़ों पर होने की वजह से यहाँ का नज़ारा बहुत ही सुंदर और देखने योग्य होता है। मान्यता है कि इस मंदिर की कहानी रावण के भाई विभीषण से जुड़ी है। यहाँ विभीषण ने एक बार भगवान गणेश पर वार कर दिया था। हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स कर ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें।